आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमें दिया हुआ है कि पीतल की छड़ जिसका व्यास हमें चार मिलीमीटर दे दिया गया है, उसके यंग प्रत्यास्थता गुणांक या यंग मापांक का मान वाई के रूप में हमें नौ गुणा दस की घात दस न्यूटन प्रति मीटर वर्ग दिया हुआ है, जहाँ छड़ की लंबाई में शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत वृद्धि करने के लिए आवश्यक बल का परिमाण कितना होगा वो हमें ज्ञात करना है, जहाँ विकल्प के रूप में उसका मान हमें 360 पाई न्यूटन, 36 न्यूटन, एक सौ चौवालीस पाई गुणा दस की घात तीन न्यूटन या छत्तीस पाई गुणा दस की घात पाँच न्यूटन दिया हुआ है। तो जो स्थितियाँ हैं हम बना लेते हैं। पीतल की छड़ हमारे पास मौजूद है, यदि हमने पीतल की छड़ को कुछ इस तरह से लिया हुआ है। अब हम यहाँ पर यह कहते हैं कि ये किसी दृढ़ आधार से किसी एक सिरे से जुड़ा हुआ है, आबद्ध है, और दूसरे स्थिति पर कोई एक निश्चित परिमाण का बल उस पर लगाया जाता है ताकि छड़ की लंबाई में शून्य दशमलव एक प्रतिशत की वृद्धि की जा सके। तो ये हमने बल लगाया कुछ इस तरह एफ के रूप में, और इसकी प्रारंभिक लंबाई को यदि हमने प्रदर्शित किया हुआ है तो प्रारंभिक लंबाई को एल से प्रस्तुत करते हैं। अब उसके लिए जो त्रिज्या का मान हमें प्रश्नानुसार दिया गया है कि त्रिज्या क्या है, तो इसके लिए पीतल की छड़ जो हमें हमारे पास यहाँ पर मौजूद है उसकी त्रिज्या हमें आर के रूप में ज्ञात करनी है, जहाँ व्यास का मान उस हमें दिया हुआ है। व्यास व्यास जिसे हम डी से व्यक्त करते हैं, कितना दिया हुआ है, चार मिलीमीटर। अब मिलीमीटर है, मिलीमीटर से मीटर में प्रदर्शित करना है तो पहले हम उसे त्रिज्या के रूप में लिखते हैं। त्रिज्या क्या होती है, व्यास की आधी, तो इसे हम लिख दिए दो मिलीमीटर के रूप में, इतना हमने लिखा। अब इसे दो को क्या लिखा जाएगा, दो को मिलीमीटर से मीटर प्रदर्शित करने के लिए दस की घात ऋण तीन मीटर के रूप में हमने इसे लिख दिया। ये बता रहा है इस पीतल की छड़ की त्रिज्या को। त्रिज्या को हमें मान प्राप्त चल गया। अब यहाँ पर पीतल की छड़ है हमारे पास, तो इसके लिए यंग मापांक या यंग प्रत्यास्थता गुणांक पीतल के लिए हमें पीतल के लिए y का मान हमें कितना दिया हुआ है प्रश्नानुसार, नौ गुणा दस की घात दस किसमें होगा, ये होगा न्यूटन प्रति मीटर वर्ग के रूप में, ये हमें दिया हुआ है। बोला जा रहा है कि छड़ की लंबाई में शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत वृद्धि करने के लिए आवश्यक बल, ये बल का जो F जो लगेगा उसका परिमाण हमें ज्ञात करना है। कब की स्थिति, जब छड़ की लंबाई में कितनी शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत की वृद्धि की जाए, तो इसे किस प्रकार किया जाएगा। देखिए यहाँ पर हमें प्रारंभिक लंबाई जिसे हमने L से प्रस्तुत किया है, मान लीजिए F या निश्चित परिमाण बल लगने के पश्चात उसकी लंबाई हो जाती है L1। ये प्रारंभिक लंबाई और ये अंतिम लंबाई, तो अंतिम लंबाई और प्रारंभिक लंबाई में अंतर को हम क्या लिखते हैं, इसे हम L1 ऋण L से प्रस्तुत करते हैं, जिसे और क्या लिखा जा सकता है, जिसे लिखा जा सकता है डेल L। अब यदि इसी डेल L जो लंबाई परिवर्तन हुआ है उसकी तुलना हम उसके प्रारंभिक लंबाई से कर दें, अर्थात L और यहाँ पर हमने इसे दिया तो ये L के रूप में, ये हमने कर दिया। अब इसमें बोला जा रहा है कि प्रतिशत वृद्धि कितनी हुई है, तो डेल एल अनुपात एल के रूप में यदि हमने इसे 100 प्रतिशत सौ से गुणा किया तो प्रतिशत के रूप में मिलेगा। तो ये बताता है छड़ की लंबाई में वृद्धि के लिए उसकी प्रतिशत मात्रा को। अब प्रश्न अनुसार इसका शून्य दशमलव एक प्रतिशत के रूप में प्रतिशत और प्रतिशत के मान काटेंगे तो डेल एल अनुपात एल जो लंबाई में परिवर्तन है और प्रारंभिक लंबाई का अनुपात हमें शून्य दशमलव एक बटे सौ के रूप में मिलता है, जिसे क्या लिखा जा सकता है शून्य दशमलव शून्य शून्य एक के रूप में। तो ये हमें जो मान मिला है डेल एल अनुपात एल के रूप में, ये हमें क्या बताता है, ये हमें बता रहा है विकृति के मान को। देखिए इसे ही हम विकृति कहते हैं। विकृति क्या होती है, लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई के अनुपात को विकृति कहा जाता है। इस प्रकार हमें विकृति का मान मिल गया। विकृति का मान मिल गया। अब हमें निकालना है उस बल का परिमाण एफ के रूप में जो हमें प्रश्न में पूछा गया। तो हम उसे किस प्रकार लिख पाए, हम जानते हैं यंग मापांक के सूत्र से जो हुक के नियम द्वारा प्रतिपादित किया गया था, यंग मापांक। ये क्या होता है, ये होता है पदार्थ के लिए उसकी प्रकृति पर निर्भर करता है वाई का मान जो प्रतिबल और विकृति के अनुपात के बराबर होता है। ठीक है, देखिए y के रूप में हम लिखें तो प्रतिबल को क्या लिख पाते हैं, लगाए गए बल आवश्यक बल का परिमाण अनुपात a, और विकृति को क्या लिखा जा सकता है, विकृति को डेल एल अनुपात यहाँ पर इसे हमने लिखा तो एल के रूप में प्रस्तुत होगा। अभी हमें क्या निकालना है प्रश्नानुसार, हमें बल का परिमाण निकालना है। तो बल के परिमाण को हम वहीं रहने देते हैं और बाकी मानों को y ए डेल एल अनुपात एल के मान को हम यहाँ पर रखते हैं। अब इसी मान पे सारे मानों को हम रखेंगे तो हमें आवश्यक बल का परिमाण इस तरह से ज्ञात हो पाएगा। अब देखिए सब मान हमें हमें तो प्रस्तुत हैं तो इनके मान हम रखेंगे। Y का मान हमें प्रश्नानुसार कितना दिया, देखिए y का मान हमें प्रश्न में दिया हुआ है, परंतु यहाँ पर जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल का मान अभी हम यहाँ पर ज्ञात कर लेते हैं। क्योंकि क्षेत्रफल हमारे लिए क्या होता है, तार है, अर्थात उसका अनुप्रस्थ परिच्छेद कितना होगा, वृत्ताकार होगा, वृत्ताकार होता अर्थात उसकी त्रिज्या जो हमें दी हुई है इसे हम लिख सकते हैं पाई गुणा आर के वर्ग के रूप में। तो ए हमें कितना मिलेगा, यहाँ पर पाई गुणा आर कितना है, दो गुणा दस की घात ऋण तीन के रूप में हमें दिया हुआ है और हम इसका करते हैं वर्ग। ए हमें किस प्रकार मिला, पाई गुणा चार गुणा दस की घात ऋण छः किसमें होगा, मीटर के वर्ग के रूप में। अब देखिए जो जो मान हमें दिए हुए हैं बल के लिए, आवश्यक बल के परिमाण के लिए हम उनके मानों को रख देते हैं। एफ का मान जो हमें ज्ञात करना है, वाई का मान हमें कितना दिया, दस नौ गुणा दस की घात दस न्यूटन प्रति मीटर वर्ग के रूप में, जहां क्षेत्रफल ए हमें कितना दिया हुआ है, पाई गुणा चार गुणा दस की घात ऋण छः मीटर वर्ग के रूप में, और जहां डेल एल अनुपात एल हमने विकृति का मान कितना लाया है, शून्य दशमलव शून्य शून्य एक के रूप में। अब इनके मानों को रखते हैं तो एफ का मान हमें कितना आएगा, देखिए नौ नौ और ये छत्तीस हमने लिया, छत्तीस गुणा पाई हमने ले लिया, यहाँ पर बचता है दस की घात दस गुणा दस की घात ऋण छः, और यहाँ इसे हम लिख सकते हैं दस की घात ऋण तीन के रूप में, और ये आएगा हमारे पास मान न्यूटन में। तो इसे हमने लिखा तो F हमारे पास कितना है, दस की घात यहाँ पर छः और जो तीन है वो नौ करेंगे और दस की घात एक बचेगा तो हम इसे लिख सकते हैं तीन सौ साठ पाई के रूप में। मान कितना आता है? तीन सौ साठ पाई न्यूटन के रूप में हमें मान प्राप्त। यही हमें प्रश्न में पूछा गया था तो उसका मान आवश्यक बल का परिमाण हमें 360 पाई न्यूटन के रूप में प्राप्त होता है। विकल्पों के रूप में देखें तो हमारे पास विकल्प ए जो है, इसके सही मान को बता रहा है 360 पाई न्यूटन को। यह इस प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।